इस लेसन में हम पढ़ेंगे ग्रोथ रेट के बारे में तो ग्रोथ रेट क्या होती है ग्रोथ पर यूनिट टाइम को हम ग्रोथ रेट कहते हैं कहीं पर भी अगर रेट आ गया है इसका मतलब टाइम की बात की जा रही है उसमें ठीक है तो ग्रोथ दो तरह से हो सकती है एक तो इस तरह से ग्रोथ हो सकती है कि कोई दो चार छे आठ इस तरह से बढ़े दूसरी ग्रोथ इस तरह से हो सकती है कि दो चार आठ सोला इस तरह से ग्रोथ हो तो अगर individuals की organisms की growth इस तरह से हो रही है तो इसे कहते हैं earthmatic growth rate लेकिन अगर organisms की growth इस तरह से हो रही है जिसमें वो ज़्यादा जल्दी बढ़ रहा है लाइट तो इसे कहते हैं geometric ग्रोथ रेट तो अब हम पहले देखते हैं वाट इस अर्थमेटिक ग्रोथ रेट तो इसमें अगर सपोज एक सेल है ठीक है तो यह है मेरिस्टमेटिक सेल इसके डिविजन से दो सेल बने तो इसमें एक सेल वापिस से मेरिस्टमेटिक सेल बन जाएगा और दूसरा ही सेल सिर्व वही मैच्योर होगा तो यह हो गया मैच्योर सेल तो इसका मतलब cell division के बाद भी cell number इतना नहीं बढ़ा क्योंकि एक cell वापस से arithmetic cell ही बन गया तो इस तरीके की जब growth होती है तो उसे हम arithmetic growth कहते हैं क्योंकि वो linearly बढ़ती है ठीक है तो अगर इसको हम एक equation में depict करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं L0, L T equal to L0 plus R T जिसमें L क्या है? L is length तो L T क्या है? Length of cell at time equal to T L0 is length of cell at time equal to 0 R is growth rate and T is time Now, तो अगर इसको मैं graphically represent करना चाहूं तो कैसा रहेगा? Growth versus time तो ये एक straight line रहेगी क्योंकि time के साथ growth बढ़ती ही जारी है वो भी linear increase है growth का अब हम देखते हैं कि geometric growth rate क्या होती है तो जब जो small organisms होते हैं जैसे जो insects है या bacteria है फंगाय है तो ये बहुत ही जल्दी जल्दी नंबर में grow हो जाते हैं तो उस तरीके की growth को geometric progression बोलते हैं जिसमें organisms double होते जा रहे हैं पहले जितने भी है उससे तो यहाँ पर force का double है 8, 8 का double है 16, ऐसे या आगे 32 तो ये organisms double होते जा रहे हैं तो जब भी हम किसी भी छोटे organisms को bacteria वगरा को हम अगर high nutrient के media में उन्हें grow करते हैं तो फिर उनकी growth rate बहुत जादा बढ़ जाती है और वो geometrically grow करने लगते हैं फिर ये divide करके 2 cell बनाएगा फिर ये इस एक cell से फिर से 2 cell बने फिर इससे 2 फिर इससे 2 तो इस तरह से geometric progression में division होता ही रहता है तो इसको हम represent कर सकते हैं n t equal to n not e raise to r t इसमे n है number of cells and t number of cell at time t equal time t and not number of cells at time t equal to zero so mt is number of cells at time t तो इस equation के accordingly अगर मैं graph बनाओ growth और time के बीच में तो एक exponential करवाना चाहिए राइट कुछ इस तरह का लेकिन realistically ऐसी growth नहीं होती है क्योंकि इस growth का मतलब है कि growth हुई exponentially और फिर होती ही जारी है infinity तक but realistically ऐसा नहीं होता it saturates at some point okay so now if we want to compare और if we want to quantitatively compare between various growth rates तो हम कैसे compare करेंगे तो उसके लिए कुछ terms होती है तो एक term है absolute growth rate और दूसरा relative growth rate तो absolute growth rate मतलब absolute में या जो real growth rate है वो तो अगर मैं absolute growth rate के हिसाब से फिर से अगर growth versus time का graph बनाती हूं तो इसा ही बनेगा क्योंकि यह real है राइट तो इस तरीकी का कुछ graph आएगा because realistically the growth rate is of sigmoidal nature then अगर मैं यहां पर यह तो है growth versus time लेकिन अगर मैं growth rate versus time का graph बनाऊंगी in real scenario तो कैसा बनेगा यह होगा bell shaped क्योंकि इसका क्या मतलब है कि initially growth rate time के साथ increase हो रहा है फिर वो maximum पर पहुंचा और फिर वो time के साथ growth rate उसकी decrease होने लग गई okay now next is relative growth rate तो जब भी हमें growth rate compare करनी होती है of suppose हमें a की growth rate compare करनी है with respect to b तो वो है relative growth rate it is used for comparison and यह भी जानने के लिए use होता है कि किसकी growth rate जादा है तो इस lesson में हमने देखा कि organisms grow कैसे करते हैं तो कुछ organisms earthmetically grow करते हैं और कुछ geometrically grow करते हैं और फिर हमने दो ऐसे terms पढ़े जिनसे कि हम growth rates को compare कर सकते हैं हादाल झाल झाल